इस वीडियो में बात करेंगे long term vision और short term goals के बारे में जो आपके business का aspirations है आप सोचे रहोंगे कि मैं 1100 करोर को business करा करना चाता हूँ मैं आमबानी बनना चाता हूँ तो आपका बहुत ही long term goal है पर यहां पर इस वीडियो में आपको यह बताने वाला हूँ कि long term goals को कैसे आप अचीव कर सकते है short term goal के माध्यम से तो यहां पर simple से example है बहुत सारे आपको examples मिलेंगे पर मेरा example यह है कि आपके सामने Mount Everest है आप वो चोटी में जाना चाहते हूँ सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा I need to get fit then I need to prepare for you know mountaineering training करना पड़ेगा तो यहां पर आपने long term vision आपके पास है बहुत इच्छी बात है आपने उसको लिखके रख दिया उसके बाद आपको short term goal achieve करना है point one point two point three point four step one step two step three step four करके जाना है हर जगा MBA में भी आपको यह बोलेगा exam job देते हो पूरा साल का पढ़ाई तो एक दिन में नहीं करते हो आपका first chapter second chapter third chapter ऐसे करके complete करने के बाद वो पूरे साल का exam आप final examination देते हो एक साल बाद एक साल आप पढ़ते हो ठीक है आपको एक दिन में नहीं आप शायद से खुद आके लिए एक दिन में पढ़ते हो but still you have to you know do it step by step तो जब भी आप business शुरू कर रहे हैं या बिजनस शुरू कर चुके हैं या कुछ भी करना चाहते हैं business की दुरिया में आपको vision शायद से 100 करोर का business होगा पर सबसे पहले आपको 1000 रुपे कमाने फिर 10,000 रुपे 20,000 रुपे 1,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00,00, दो करोर फिर 100 करोर आएगा अगर आप 100 करोर का सपना देखके 100 करोर के पीछे भागते रहो के कभी नहीं पहुंचोगे माउंटर्वेस्ट में अभी मैं अगर भागते भागते माउंटर्वेस्ट के टॉप में जा सकूँगा नहीं चासूँगा I'll die and that is the reality with a lot of 90% of entrepreneurs की वही हो जाएगा यहां पैसा डालते हैं यहाँ वह उल्टा से दा चीज़ करते हैं उल्टा से प्राडक्त करेते हैं फिर को समझगे आपके पास पैसा या या नहीं really सही नहीं या फिर उसके पास lowly slowly slowly आप ने ब्रैंड आया ऐ जब प्लाई किया बिजिनस श्युरू किया प्राडग बनाया रिशर्च किया सब अपने बहुत आंप rápust 주 दोंड़ा कास्टमर आया मुझे शुरू करना परेगा so I started from 0.0 then 0.2, 0.3, 0.4, 0.5 then 0.X where I want to go अगर आप डायेट भगना चाहोगे 0.X you will die you will die rarely, you know, not even one in a million हो सकता है but that's not you, that's not me let's be real, reality को समझे अगर आप reality को accept नहीं करेंगे नहीं समझेंगे, नूटल तरीके से नहीं देखेंगे you will suffer a lot so please have long-term vision but set short-term goals look, run for short-term goals but wait for long-term vision please do that करेंगे